हेलो मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, आपके अपने चैनल jasnoormomvlogs में आपका स्वागत है। तो कैसे हो आप? आई होप सब अच्छे होंगे। तो मैं आज फिर से आपके सामने एक नए ब्लॉग के साथ शुरुआत करती हूँ। तो ये है सेकंड डे अर्घ्य का। तो मैं ढाई बजे ही उठ गई थी और यहाँ पे मेरा सारा नहाना धोना काम वगैरह हो गया था मॉर्निंग में, जो झाड़ू पोछा करना था और पाठ पूजा भी। और ये भी निकल गए हैं हमारे साथ में। इन्होंने भी इन्होंने बोला कि मैं भी चल लेता हूँ। और जसनूर की वैसे भी तबीयत ख़राब भी थी इसलिए। और हम लोग ये देखिए ई रिक्शा से हम लोग जा रहे हैं और यहाँ चार, लगभग चार बज रहा होगा मॉर्निंग के। तो यहाँ पे ये देखिए अब हम लोग घाट पे पहुँच गए हैं और इतनी रौनक थी और इतनी अच्छी लाइटिंग वगैरह और प्रोग्राम भी रात भर चल रहा था। और ये देखिए देखने में इतना ज़्यादा सुंदर दृश्य लग रहा था, मतलब बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा था। और नींद तो एकदम कहाँ थी पता नहीं, रात में तो करीब मैं ढाई बजे ही उठ गई थी, मैं तो सोई ही नहीं थी। और जसनूर का भी तबीयत ख़राब था ना इसके कारण। तो यहाँ पे मैं नहा धो करके फ्रेश वगैरह सब हो के अच्छे से आ गई हूँ। और अब यहाँ पे अर्घ्य देने का वेट करेंगे। तो अभी तो लगभग साढ़े चार ही बज रहे थे। तो हम लोगों को डलिया वगैरह लगाते हुए टाइम लग गया था थोड़ा। तो वैसे हम लोग निकल तो गए थे चार बजे ही करीब घर से। और उसके बाद फिर यहाँ पे बच्चे सब इंजॉय कर रहे हैं, पटाखे वगैरह फोड़ रहे हैं। और पुलिस भी ना बार बार आकर के मना कर रहे थे इन लोगों को, मतलब प्रिंस को और इसके पापा भी साथ साथ बच्चे के साथ बच्चे बन गए थे। तो यहाँ पे ये प्रिंस भी देखिए, ये पुलिस वाला है ना, ये दोनों ऑफिसर आकर के बार बार मना कर रहे थे कि प्लीज़ पटाखे मत फोड़ो, प्रदूषण हो रहा है बहुत ज़्यादा ही। लेकिन बच्चे हैं कि मानते ही नहीं है और ये मतलब फोड़े जा रहे थे कि लास्ट ही है त्यौहार, अब कब पटाखे फोड़ेंगे, कब मिलेगा फोड़ना है, अब अगले साल ही। तो इसलिए तो यहाँ पे ना सब तैयारी वगैरह वहाँ पे हो गई थी। और लगभग पाँच बजे सब जो है पानी में उतरेंगे फिर से, जिनको मन्नत मांगनी होती है वो। और सब धूप दीप जला करके अपनी डलिया सूप वगैरह और अच्छे से रख देते हैं और जलता है और अच्छे से पूजन कर लेते हैं पानी में घुसने से पहले पहले। और यहाँ पे देखिए एक लाइन से एक रो से सब सजा रखा है, बहुत ही प्यारा दृश्य लग रहा था देखने में। मतलब मैं ना फर्स्ट टाइम ही Delhi का देखी थी, मतलब मैंने कभी नहीं देखा था। और मैं तो हर साल मम्मी के यहाँ जाती हूँ, मम्मी के यहाँ ही देखती हूँ Patna में, तो वहाँ का ही मैं जानती हूँ। और यहाँ का फर्स्ट टाइम देखी ना, और मम्मी को भी मैंने वीडियो कॉलिंग से इनफैक्ट दिखाया कि मम्मी देखो यहाँ भी ऐसे होता है। तो मम्मी बोली बहुत अच्छे से मनता है यहाँ भी। तो मम्मी भी बहुत ज़्यादा खुश हो गई, पापा भी बहुत ज़्यादा खुश हुए क्योंकि मम्मी पापा भी कर रहे हैं वहाँ पे। तो वहाँ पे हमारे ना घाट पे इस बार मम्मी नहीं गई है, छत पे ही कर रही थी। तो यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे वो अच्छे से दृश्य ले लिया। और ये देखिए, ये जो मैंने थोड़ी सी क्लिप ले ली है, ये ना शायद कहते हैं कि दंड देना, जो कि किसी का होता है, माना हुआ गछा हुआ होता है, तो वही इनका दंड देना होता है छठ में। तो यहाँ गीत वगैरह जो होता है, गाना बजाना, तो यहाँ पे सारी लेडीज़ कर रही हैं, बातें कर रही हैं। और यही सब टाइम पास करते करते सूर्य उग, उगने का टाइम हो जाता है, सूरज उगने का टाइम हो जाता है। और उसके बाद तब तक इंतज़ार करते हो। ये देखिए इनकी नंद जो थी ये पहले ही घुस गई है, मतलब आधा एक घंटा पहले ही घुस गई है। और ये जो दीदी है ना, ये छः बजे करीब, लगभग छः सवा छः बजे घुसेगी, तो वो उनको फल वगैरह हाथ में दे दे रही है और सिंदूर वगैरह लगा देगी अच्छे से। और यहाँ पे ना बहुत ही प्यारा दृश्य, मतलब धीरे धीरे ना सबको ही पानी में धीरे धीरे घुस के और हाथ जोड़ के प्रार्थना करके सूरज भगवान को प्रणाम कर रहा है, नमन कर रहा है। और यहाँ पे ये देखिए थोड़ा थोड़ा सवेरा भी अब हो गया है, अब थोड़ी थोड़ी रोशनी हो गई है। पहले थोड़ा अंधेरा था और अब ये देखिए उजाला हो गया है। और अब यहाँ पे सब कोई धीरे धीरे करके नीचे पानी में घुस घुस के अर्घ देंगे। मैं भी घुस गई हूँ फाइनली पानी में। और अच्छे से ना जब तक मन में थोड़ा सा पानी में ना घुस के दो ना, तब तक मन में ना सो थोड़ा सा दुख दुख सी लगी रहती है कि ऊपर ही ऊपर देना। और जसनूर को भी मैंने ना गोदी में ले लिया था और साथ ही मैंने जल चढ़वा दिया था और अर्घ्य दे दिया था, क्योंकि बिटिया रानी का भी तबीयत बहुत ख़राब हो गया था और इसी के कारण थोड़ी मेरी वीडियो भी लेट हो जा रही है, क्योंकि बच्चे का तबीयत ख़राब हो जाता है ना घर में, तो थोड़ा वीडियो वगैरह भी लेट हो जाता है और सारे काम ही डिले हो जाते हैं। तो वही हो रहा था मेरे साथ में। तो फाइनली अब मैं यहाँ पे अर्घ्य दे चुकी हूँ और अब यहाँ पे सूरज भगवान को भी जल मैं अच्छे से चढ़ा दूँगी। और ये जो सूप वगैरह अच्छे से देंगी ना अर्घ्य, तो उसमें भी मैं जल से ही चढ़ा दूँगी। दूध मैंने पहले ही सबको चढ़ा दिया था, मतलब आधा किलो की मैंने पॉलीथीन ली थी और अच्छे से सबको मैंने चढ़ा दिया था दूध का, और जसनूर को, प्रिंस को, सभी को चढ़वा दिया था। और यहाँ देखिए ये सूप को लेकर के दे रही हैं और मैं जल से ही, हाथ से ही दे रही हूँ। मैं ना घर से लोटा ही नहीं लेके आई थी, भूल गई थी। तो फिर यहाँ इनका लोटा था तो वो तो बीजी पूजा उसमें कर रही थी, तो वो नहीं हो पाया हमसे। तो यहाँ पे मैं हाथ से ही दे देती हूँ। तो यहाँ पे ये देखिए मैं हाथ से दे रही हूँ। जब जब मतलब चेंज कर कर के कभी सूप में, कभी थाली में, जो भी इनके जैसे वो चढ़ा रखी हैं, तो मैं यहाँ पे दे देती हूँ। और अब मैं सूरज भगवान को भी जल चढ़ा के नमन कर लूँगी। हे माता रानी, हे सूरज भगवान जी, जल्दी से मेरी सारी मनोकामना पूरी हो जाए और मेरी बिटिया रानी की भी तबीयत जल्दी ठीक हो जाए और मेरी यूट्यूब फैमिली की भी सारी मनोकामना पूर्ण हो जाए और सभी के घर में खुशियाँ ही खुशियाँ हो। तो यहाँ देखिए मैं ऊपर आ गई हूँ और मेरा कपड़ा सारा गीला हो गया था, सारा का सारा, और मिट्टी से ना पूरा सन गई थी। और ये देखिए ये सब है ना जो आ गई हैं ऊपर में मतलब नहा नहा के सब आ गई हैं, अब चेंज कर रही है। तो मैं सबका ना माथा मतलब पैर टक रही हूँ और सबसे ना आशीर्वाद वगैरह ले रही हूँ। मतलब लेना चाहिए पाँच हो, दस हो, जितना भी हो, और सब मुझे प्रसाद भी दे रही हैं तो थोड़े थोड़े मैं प्रसाद भी ले लेती हूँ अपने झोली में। और यहाँ देखिए अब सबको यहाँ पे घर को वापस सब जा रहे हैं और इतना अच्छा दृश्य लग रहा था। सब कोई प्रसाद वगैरह भी दे रहे थे मतलब ये देखिए केले वगैरह है, सबको दे रहे हैं, बांट रहे हैं। और ये देखिए ये जितने भी आयोजन किए थे ना, ये सबको नमन प्रणाम करके सबको यहाँ से विदाई इनकी दे रहे हैं। और बहुत ही अच्छा प्रोग्राम और बहुत अच्छी मतलब बहुत अच्छा लगा, मेला के टाइप हो गया था मतलब बहुत देखने में भी अच्छा लग रहा था। फाइनली फ्रेंड्स अब मैं घर आ गई हूँ और चेंज वगैरह कर ली हूँ, अब जाके रिलैक्स हुई हूँ। पूरी मैं मिट्टी मिट्टी हो गई थी और पूरी गीली हो गई थी मतलब कपड़ा मेरा पूरा गीला हो गया था। मतलब पानी में घुस करके और जल चढ़ाना होता है ना तो वही मैंने चढ़ा दिया। अपनी बिटिया रानी को भी चढ़ा दिया और मेरा बेटा तो बहुत ज़्यादा एंजॉय किया, नहाया मतलब घाट पानी में। तो चलिए इस कैसे भी बहुत अच्छे से छठ मन गया और छठ की समाप्ति भी हो गई है। तो अब मैं इस वीडियो को करती हूँ एंड। तो ये था मेरा वीडियो, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा छठ पर्व महा स्पेशल ब्लॉग? तो अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, नए हो तो मेरे चैनल पर सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। अब मैं मिलती हूँ एक नेक्स्ट वीडियो में अच्छी सी वीडियो के साथ में। तब तक के लिए अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा, खुश रहिएगा और हेल्दी रहिएगा। Okay bye, love you.